ये मुकाबला है कांटे का और इस बात की फूरी गैरेंटी है तो सोचिये मत जल्दी से बनाईए अपनी फेवरिट टीम अउनली अन्माइटीम 11 इंडिया की अपनी फैंटे नाँटी के केंदरी मंध्री मंदल से इस्थिपा हुआ है, और सिम्रत कोर का इस्थिफा हुआ है दर असल केंदर सरकार ने जो किसानों से जुड़े क्रेशी, से जुड़े टीन नए बिल पेश किये हैं उसको लेकर अकाली दल का विरोध और उस विरोध को देखते हुए ये इस्तिफवा हुआ है आपको बता दें कि ये तीन बिल सदन में पेश किया गए और उनमें पहला बिल है कृषी उपज व्यापार और बानिज्य अध्यादेश इसके अलावा दूसरा बिल है मुल्या आश्वासन तथा कृषी सिवाओ पर किसान समझोता अध्यादेश और तीसरा बिल है आवशक वस्तू संशोधन अध्यादेश दरसल विरोध इसको लेकर लगातार हो रहा है लेकिन हर्सिम्रत क्या कुछ कह रहे हैं यह हम आपको सुना तो किंद्रे मंद्री हर्सिम्रत कौर ने इस तीफ़ा दे दिया है मेरी सेयोगे और दिली विरोचीफ अधिती नागर मेरे साथ जुड़ चुगा अधिती क्या ये माना जाए कि अकाली दल क्योंकि किसानों का एक बड़ा वोट बैंक पंजाब के अंदर और अभी इस बिल्कुल लेकर हर्याना जो कि पंजाब से लगता हुआ राजय है वहाँ पर जमकर विरोध हुआ था ऐसा विरोध पंजाब में ना हो अकाली दल के खिलाप न जिखाये क्या है रिजाइंड फ्रॉंडीन काबनेट इंस प्रोटेस्ट अगें एंटी फार्मर ओर्डिन एंद लेजिस्टेशिशन प्राउड तो संदु पार्मर्स एस दोटर्टर्स एंसिस्टेशन ने आपर रिजाइं कर जिए कि सुमा से ही लगाता ये सुच्तान का म बड़े मंत्री हैं जो कहते मिलने भी जए बास्चीत भी की और जिस आनन पानन में इस बिल को लेकर रपोर्स हुआ तो ऐसे में जो केंद्रे जो पीमो है वहां के सभी सांसरों को मैसेज कि कोई भी अपनी सी इतना छोड़े और अगर वो पारलिमेंट से बाहर है तो वाप विजेंद्र को किसी भी तरह का विरोज पंजाब में अकाली दल को लेकर ना हो इसलिए यहां पर होने रेजिगनेशन करते हुए साफ क्या है कि मैं फिलाल जो फार्मर्स हैं उनके साथ खड़ी हो और मुझे बहुत अश्कर मैंसी हो रहा है कि यहां पर मैंने यह जो दिल ह यह एंटी फार्मर बिल है उसके दिरोज में खड़े होकर मैंने केंजे टैबनेट से रिजाइन कर दिया अगर वो लागू हुए तो फिर क्रिशी का प्राइवाइटेजेशन हो जाएगा यानि कि नीची हाथों में किसानी चली जाएगी ब्रजेंद जी जी मैं आपकी वाद से सहमत हूं ये तीनों जो दिले इनके कारण से खेती का नुक्सान होगा देश को नुक्सान होगा और बीजी भी बहुमत में उस बहुमत के गवर्ण के कारण से इसको पैचा नहीं पा रही है दूसरा जो इन्होंनों मोडर अडप्ट किया हुआ है नफरमेंट का जो एकोनोमिक डिजाइन की वह है निवेश आधार्त विकास करने के लिए यह सारा काम कर रहे है तो खुद का नहीं बहार के लोग जैसे हैं उन को इसमें किसानों का अहित तो भी ये किसानों के भले के नाम पर ये भारी कंपनियों का देश की बड़ी कंपनियों का बड़े फूजी पतियों को एक अधिकार क्रशी उपज़ों में व्यापार में सौपने के लिए ये सबकाम कर रहे हैं लेकिन रामपाल जार जी मैं आपसे समझना चाहूंगा सर क्योंकि तीन बिल जो हैं उनमें पहला बिल ये कहता है कि किसान अपनी उपज़ को फ्री व्यापार की स्विधा उसको उपलब्द करा देगा यानि कि वो कहीं पर भी उसको बेश सकता है दूसरा बिल ये कहता है कि कोंट्रेक्ट फार्मिंग होगी इसे छोटे किसानों को ध्यान रखते हुए फैसला लिया गया है तीसरा बिल जो है वो ये कहता है कि दला नना जिखादे तेल आलू प्याज ये अनिवारिये व्यवस्ताओं की और वस्तूं की सूची से इटा दिया जाएगा इनका स्टोरेज किया जा सकता है किसान इनको स्टोर कर सकता है तो इनमें से घलत क्या लगता है सर पहले जो चीजे क्रशी उपसेओं का व्यापा जी अब तक किसान पे कोई भी पृतिवन्द देश में नहीं था कि वो अपनी उपस को कहीं बेच नहीं सकता हो किसान पहले भी बेच सकता है लेकिन पिश डंग से बीजी पिश को प्रसारित कर रही है कि हमने किसान को आजादी देजी किसान को सतंत कर दिया किसान अब तक बेडियों में जखड़ा हुआ था ये निराधार और मित्ट्य प्रसार है पहले भी किसान अपने उपस को कहीं किसान अब ये मंडियों के माधियम से कहीं पर भी बेच सकता है तो आप ये मान कर चले किस बिल का विरोध नहीं हो रहा होगा कम से कम इस एक अध्यादेश का जो के क्रीशी उपज व्यापार और वाणिजी अध्यादेश है इसलिए ये जो कृशी ओपर एवंबानेज का बिल है उनके व्यापार के समझ में इस व्यापार पर पूंजी वालों का एक अधिकार हो जाएगा अबरेजनी जी और किसी का भी एक अधिकार होता है तो वो उत्पाद को देता है कम से कम दाम जी और गोपा की देव से बसूल क पहाएगा वो संकटमाएगा और आप दूसरे नामपाल जाड जी अगर आप मुझे सुन पारें सर कों से दूसरे बिल की बात करें जो यह कहता है कि कॉंट्रेक्ट फार्मिंग हो सकती है आप उसकी बात करें अब दूसरे की माँ बात करता हूं बदून जी यह जो समझा ख मुझाने लिख जाएगी उसकी ग्रेडिंग उसकी फेर अबरेश क्वालिटी इसका निर्धान भू करेंगे इसका आरती है कि पूरी की पूरी व्याफसा यह चली जाये जाएगी यह जो जिनको कहते है फैसलिट उनके हाथ पैं जिनको कहता है ट्रेडर उनका हाथ में बड तो लिए जो कॉंटेक्ट फार्में का अन्माव आया देश में त्मटर की हो चाहां प्रमें की है अपने चाख सुबह जयपर में एक साल तरुमाटर खरीदा दूसरी साल तो खिसानों का च्रच्टर में भर कर अपना तमाटा शड़कों फैंकना पड़ा था यह खरीद में को एक बिल पास हुआ और अकाली दल ने सदन में बीजेपि का समर्तन दिया तो पिर इस सरीके का विरोध पंजाम में उनके खलाप हो सकता है बिल्कुल विजिंदर जी अपने दर्शकों को बता रहेते हैं कि जिस तरीके से 2022 में पंजाब में चुनाओ गया है और उस चुनाओ को देखते होगे ऐसा किया जा रहा है क्योंकि हरियाना में तो किसान पर्दसन करी रहे थे लेकिन पंजाब के किसान भी अपना जो परदसन है वो कर रहा है से लगातार समय समय पर वो पंजाब के कुछ किसान अभी दो दिन पहले दिल्ली पोचे थे और अपना विरोध परदसन किया वही जो पंजाब के कॉंग्रेस के सांसद है वो भी विरोध परदसन लगातार कर कमल जी क्या मुझे सुनबा रहे हैं लगता है संपर कर गए एक बर फिर से उनसे संपर करने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको बता दें कि तीन अध्यादेश जिनको लेकर हर्ट सिम्रत कौर ने इस्तीफा दिया है मोधी मंत्री मंडल से इस्तीफा दिया है वो बिल क्या कहते ये एके करके हम आपको बता रहे हैं पहला बिल है कृषी उपज व्यापार और वाणिजय अध्यादेश. ये कहता है कि राज्यों के कृषी उत्पादन मार्किट कानूनों के अंत्रगत अधिसूचित बाजारों के बाहर किसानों की उपज के फ्री व्यापार की स्वीधा है यानि कि किसान कहीं पर भी अपने व्याप अपने जो खेती है उसको बेच सकता है एक तरीके से फ्री मार्केट इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं अभी भी इम मंडी का उप्शन किसान के पास होता है दूसरा जो बिल है वो बिल है मुल्य आश्वासन तदा क्रिशी सेवाओं पर किसान समझोता अध्यादेश ये अध्यादेश कोंट्रेक्ट फार्मिंग के बात करता है छोटे किसानों को ध्यान में रखते हुए फैसला दिया गया सरकार इस पर अपना तर्क देती है कि अध्यादेश किसानों को शोशन के भैके बिना समानता के आधार पर प्रोसेसर्स, एग्रिग्रेटर्स, थोक विक्रिताओं, बड़े खुद्रा कारोबारियों और निर्यातकों के साथ जोड़ने में सक्षम बनाएगा क्याने का मतलब यह है कि जो अभी तक किसान ये इस तरीके से प्रतारित होते थे कोई आरोप लगाता था कि खादर वक्त पे नहीं मिल रहा है, कोई कहता था कि उसके बाद सलसाधा नहीं है किसी को मुल्या उचित नहीं मिलता था, किसी के साथ मंडी में चक्रवर्ती व्याज या साहुकारों के चंगुल में फसा रहता था पीजेपी का, इस पर तरक है कि इन सबसे वो फ्री हो जाएगा, वो एक माली की भूमेका में आएगा, एक कॉंस्रक्टर की भूमेका में आएगा तीसरा बिल, जो है आवश्यक वस्तू अध्यादेश, वो दर असल कहता है कि अनाज, दलन, खादे तेल, आलू और प्याज, इनको अनिवारिये वस्तू की सूची से हटा दिया गया है आपको ध्यान होगा, अभी मोदी सरकार ने प्याज के निर्याद पर रोक लगाई है, क्योंकि प्याज के दाम तेजी से बढ़ रही है ये आविशक बस्तूओं में है, कोई प्याज को स्टॉक नहीं कर सकता है, आलू को मातरा से ज्यादा से ज्यादा अनाज को स्टॉक नहीं कर सकता ये stock जो करने के जिम्मेदारी होती है वो सरकार की होती है लेकिन अब सरकार इस सद्यादेश के जरीए कह रही है कि इन सब को सुची से हटा दिया जाएगा यानि कि इसका एक तर्क तो ये हो सकता है कि stockist मौके का फायदा उठाएंगे वो चीजों को stock करेंगे, दाम को उच्छा लेंगे और उसके बाद stock को release करेंगे किसान ये तर्क दे सकता है लेकिन कहा ये जा रहा है कि storage किया जा सकेगा किसान अपने level पर storage करनेगा और यहां किस सरकार जो मानती है वो ये मानती है कि किसानों की अच्छी पैदावार होने के बावजूद cold storage या निर्याद की सुईधाओं के अभाव में और बस्तु अधिनियम के चलते उनकी फसल के सही दाम नहीं मिल पाते है